दोस्तों, आप अपने जीवन के मात्र 9 मिनट इस वीडियो को दे दीजिए और मैं आपको इन 9 मिनट्स में सारे tenses सिखा दूंगा, वो भी बिल्कुल जीरो लेवल से कि एक बच्चा भी tense सीख जाए। बस ये वीडियो आपको एकदम लास्ट तक देखनी है और लास्ट में मैं आपको तीन क्वेश्चंस दूंगा जिन्हें आप tense सीखने के बाद एकदम आराम से सॉल्व कर लोगे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं, क्योंकि हमारे पास सिर्फ नौ मिनट हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि tense असल में होता क्या है। दोस्तों, किसी भी सेंटेंस का tense हमें यह बताता है कि उस सेंटेंस में क्या काम हो रहा है और किस समय में हो रहा है। जैसे मैं पढ़ रहा हूं, यहां क्या काम हो रहा है? पढ़ने का। किस समय में हो रहा है? अभी हो रहा है, वर्तमान समय में। यानी कि tense में दो चीजें होती हैं, टाइम और वर्क। देखिए, टाइम तो टोटल तीन ही तरह के होते हैं। पहला प्रेजेंट यानी कि वर्तमान काल, जो समय अभी चल रहा है। इसके वाक्यों के अंत में है, हो, हूं इत्यादि शब्द लगा रहता है। दूसरा टाइम होता है पास्ट यानी कि भूतकाल, जो समय बीत गया। इसके वाक्यों के अंत में था, थे, थी इत्यादि शब्द लगा रहता है। और तीसरा टाइम होता है फ्यूचर यानी कि भविष्य काल, जो समय आने वाला है। इसके वाक्यों के अंत में गा, गे, गी इत्यादि शब्द लगा रहता है। ये तो हो गई टाइम की बात। चलिए अब हम वर्क को समझते हैं कि ये कितने टाइप्स के हो सकते हैं। देखिए, एक तरह का वर्क तो वो हो सकता है जो अभी कंटिन्यू है, जारी है, यानी कि जो काम अभी हो रहा है। ऐसे वर्क को हम कॉन्टिन्यूअस कहते हैं। इसके वाक्यों में रहा, रही, रहे इत्यादि शब्द आते हैं। जैसे मैं पढ़ रहा हूं, ये काम वर्तमान समय में यानी कि प्रेजेंट में कंटिन्यू है, इसीलिए इस तरह के सेंटेंस को हम कहेंगे कि ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस tense में है। अब अगर यही काम बीते हुए समय यानी कि पास्ट में कंटिन्यू था तो इसे हम पास्ट कॉन्टिन्यूअस tense कहेंगे। जैसे मैं पढ़ रहा था। और अगर यही काम आने वाले समय में यानी कि फ्यूचर में कंटिन्यू रहेगा तो इसे हम फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस tense कहेंगे। जैसे मैं पढ़ रहा होऊंगा, यहाँ पढ़ने का काम आने वाले समय में जारी रहेगा। तो आपने प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर तीनों टाइम में कॉन्टिन्यूअस वर्क को समझ लिया। अब और किस टाइप का वर्क हो सकता है? अब एक तरह का वर्क हो सकता है जो कंटिन्यू नहीं है बल्कि पूरा हो चुका है, यानी कि परफेक्ट हो चुका है। इसीलिए ऐसे वर्क को हम परफेक्ट कहते हैं। इसके वाक्यों में चुका, चुकी, चुके इत्यादि शब्द आते हैं। जैसे मैं पढ़ चुका हूं, यहां पढ़ने का काम प्रेजेंट में परफेक्ट हो चुका है, पूरा हो चुका है। इसीलिए इस तरह के सेंटेंस को हम कहेंगे कि ये प्रेजेंट परफेक्ट tense में है। अब अगर यही काम पास्ट में परफेक्ट हो चुका था, जैसे मैं पढ़ चुका था, तो इस तरह के सेंटेंस को हम कहेंगे कि ये पास्ट परफेक्ट tense में है। और अगर यही काम फ्यूचर में परफेक्ट हो चुका होगा, जैसे मैं पढ़ चुका होऊंगा, तो इस तरह के सेंटेंस को हम कहेंगे कि ये फ्यूचर परफेक्ट tense में है।
तो दोस्तों, अभी तक आपने दो अलग अलग टाइप्स के वर्क को समझ लिया, एक जो जारी है यानी कि कॉन्टिन्यूअस और दूसरा जो पूरा हो चुका है यानी कि परफेक्ट। अब एक तीसरे टाइप का वर्क भी हो सकता है जो दोनों ही हो, थोड़ा सा परफेक्ट भी और कॉन्टिन्यू भी। ऐसे वर्क को हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कहते हैं। इसके वाक्यों में कॉन्टिन्यूअस tense की ही तरह रहा, रही, रहे इत्यादि शब्द आते हैं, क्योंकि ये भी तो एक तरह का कॉन्टिन्यूअस tense ही होता है, क्योंकि इसमें भी काम के जारी रहने का पता चलता है। लेकिन इसमें एक अलग बात यह होती है कि इसमें हमें समय का भी पता होता है कि काम किस समय से चालू है या कितनी देर से चालू है। जैसे मैं पाँच बजे से पढ़ रहा हूँ या मैं दो घंटों से पढ़ रहा हूँ। अब हमें यह तो पता चल रहा है कि काम अभी जारी है यानी कि कंटिन्यू है, लेकिन चूंकि यहाँ समय भी दिया गया है जैसे पाँच बजे से या दो घंटों से, तो हमें इससे यह भी पता चल जाता है कि इतनी देर में उस काम का कुछ भी हिस्सा तो जरूर पूरा हो गया होगा, यानी कि कुछ भी हिस्सा तो जरूर परफेक्ट हो गया होगा। अब चूंकि इन एग्जाम्पल्स में वर्तमान समय में यानी कि प्रेजेंट में काम का कुछ हिस्सा परफेक्ट हो चुका है और वो काम अभी भी कंटिन्यू है, इसीलिए इन तरह के वाक्यों को हम कहते हैं कि ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense में है। अब अगर यही काम पास्ट में कुछ समय से कंटिन्यू था, जैसे मैं पाँच बजे से पढ़ रहा था या मैं दो घंटों से पढ़ रहा था, तो इन तरह के वाक्यों को हम कहेंगे कि ये पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense में है। और अगर यही काम फ्यूचर में कुछ समय से कंटिन्यू रहेगा, जैसे मैं कल पाँच बजे से पढ़ रहा होऊंगा या मैं दो घंटों से पढ़ रहा होऊंगा, तो इन तरह के वाक्यों को हम कहेंगे कि ये फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense में है। तो दोस्तों, अभी तक आपने तीन टाइप्स के वर्क को समझ लिया, एक जो जारी है यानी कि कंटिन्यू, दूसरा जो पूरा हो चुका है यानी कि परफेक्ट, और तीसरा जो थोड़ा परफेक्ट हो चुका है और अभी भी कंटिन्यू है। अब एक लास्ट चौथे टाइप का भी वर्क हो सकता है जिनके वाक्यों को देखने से ये पता ही नहीं चलता कि काम अभी जारी है या पूरा हो चुका है। इस तरह के वर्क को हम इनडेफिनिट कहते हैं। जैसे मैं पढ़ता हूं, इस वाक्य को देखकर यह निश्चित नहीं किया जा सकता कि पढ़ने का काम अभी जारी है या पूरा हो चुका है। बस स्वभावतः या सामान्यतः पढ़ने का काम होता है, हमें बस इतना पता है। यानी कि इस वाक्य में वर्तमान काल में यानी कि प्रेजेंट में ये बात अनिश्चित है यानी कि इनडेफिनिट है कि काम अभी कंटिन्यू है या परफेक्ट हो चुका है। इसीलिए इस तरह के वाक्य को हम कहते हैं कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में है। अब अगर यही काम पास्ट में स्वभावतः या सामान्यतः होता था, जैसे मैं पढ़ता था, तो इस तरह के वाक्य को हम कहते हैं कि ये पास्ट इंडेफिनिट tense में है। और अगर यही काम फ्यूचर में स्वभावतः या सामान्यतः होगा, जैसे मैं पढ़ूंगा, तो इस तरह के वाक्य को हम कहते हैं कि ये फ्यूचर इंडेफिनिट tense में है। तो दोस्तों, इस तरह से आपने देखा कि tenses में तीन तरह के टाइम होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, और चार तरह के वर्क होते हैं, इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। इस तरह हमें टोटल बारह तरह के tenses मिलते हैं, प्रेजेंट के चार, पास्ट के चार और फ्यूचर के चार।
अब तो आप हिंदी में किसी भी वाक्य को देखकर ही पहचान सकते हैं कि वो किस tense में है। अब आइए हम इन्हें इंग्लिश में बनाना सीखते हैं। दोस्तों, इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस का एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, subject plus helping verb plus main verb plus object. वाक्य में जो व्यक्ति काम कर रहा होता है उसे सब्जेक्ट कहते हैं और जिस पर वो काम हो रहा होता है उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं। जैसे मैं फुटबॉल खेल रहा हूं, I am playing football. यहां खेलने का काम कौन कर रहा है? मैं, इसीलिए मैं यानी कि आई यहां सब्जेक्ट है। खेलने का काम किस पर हो रहा है? फुटबॉल पर, इसीलिए फुटबॉल यहां ऑब्जेक्ट है। प्लेइंग यहां मेन वर्ब है और एम यहां हेल्पिंग वर्ब है। दोस्तों, read, play, run, sleep, eat, drink, इन तरह के वर्ब्स को हम मेन वर्ब्स कहते हैं और इनके पांच फॉर्म्स होते हैं जिन्हें V one, V two, V three, V four, V five से इंडिकेट किया जाता है। जैसे वर्ब ईट की पांचों फॉर्म्स हैं eat, ate, eaten, eating, eats. और दोस्तों, is, am, are, was, were, do, does, did, be, been, has, have, had, will, इन तरह के वर्ब्स को हम हेल्पिंग वर्ब्स कहते हैं। दोस्तों, अब आपको यह समझना होगा कि किस tense में कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगेगी और मेन वर्ब अपने किस फॉर्म में आएगा। इसे आप इस चार्ट की मदद से एकदम क्लियरली समझ सकते हैं। दोस्तों, इनडेफिनिट tense में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगी, कॉन्टिन्यूअस tense में मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज होगी, PerfectTense में मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होगी और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense में मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज होगी। और दोस्तों, प्रेजेंट, पास्ट और Future Tenses में इन सभी के साथ कौन-कौन सी हेल्पिंग वर्ब्स यूज होंगी ये इस चार्ट में लिखा हुआ है। आप इसकी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे याद कर लीजिए। अब इसमें आपको तीन चीजें याद रखनी है। पहला, इज, वॉज, हैज और डज का प्रयोग थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी कि ही, she, it या एनी सिंगुलर नाउन के साथ होता है। दूसरा, आर, वर, हैव और डू का प्रयोग थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी कि ही, she, it या एनी सिंगुलर नाउन को छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्ट्स के साथ होता है। तीसरा पॉइंट, did, had और विल का प्रयोग सभी तरह के सब्जेक्ट्स के साथ हो सकता है। आइए अब हम कुछ सेंटेंसेस बनाते हैं। वह फुटबॉल खेल रहा है, he is playing football. मैं फुटबॉल खेल चुका हूं, I have played football. तुम फुटबॉल खेलोगे, you will play football. दोस्तों, अफर्मेटिव सेंटेंसेस का तो स्ट्रक्चर यही रहता है, subject plus helping verb plus main verb plus object. लेकिन नेगेटिव सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट लग जाता है। जैसे वह फुटबॉल नहीं खेल रहा है, he is not playing football. दोस्तों, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के आगे रख दिया जाता है। जैसे क्या वह फुटबॉल खेल रहा है, is he playing football. क्या वह फुटबॉल नहीं खेल रहा है, is he not playing football. तो दोस्तों, अब आपको tenses बनाने आ गए हैं। अब मैं आपको एक सेंटेंस देता हूं।
वह फुटबॉल खेल रहा था। आप इसकी इंग्लिश मुझे कमेंट करके बताएं। साथ ही अगर आप इसके नेगेटिव और इंट्रोगेटिव भी बता सकें तो वो भी कमेंट करके बताएं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।